हाँ जी, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel sky chemistry classes में। और आज की क्लास में अपन देखने वाले हैं कार्बोनिल समूह की संरचना, कि कार्बोनिल समूह अपन aldehyde और कीटोनों में पाया जाता है, उनको कार्बोनिल कंपाउंड्स कहते हैं। उनकी तो बात अपन कर चुके, परिचय दे चुके, लेकिन कार्बोनिल समूह की स्ट्रक्चर कैसी होती है उसकी बात करने वाले हैं। तो देखो, कार्बोनिल समूह को मैं यदि बनाना चाहूँ तो कार्बोनिल समूह होता है इस टाइप का, कार्बन से डबल बॉन्ड से जुड़ी हुई होती है ऑक्सीजन, और कार्बन से दो वैलेंसी खाली छोड़ के रखते हैं अपन, वो किसी हाइड्रोजन के साथ या कार्बन के साथ जुड़ी हो सकती है, किसी और से जुड़ी हो सकती है, ये अपने को कोई लेना देना नहीं है। अब इस कार्बन का संकरण जो है वो कौन सा है, तो सिग्मा बॉन्ड्स की संख्या गिनते हैं। यदि सिग्मा दो सिग्मा है तो sp, यदि तीन सिग्मा है तो sp2 और चार सिग्मा है तो sp3 हाइब्रिडाइजेशन होगा। तो सिग्मा बॉन्ड गिन लो, अभी संकरण पता लग जाएगा। यदि दो बंध है तो एक सिग्मा और एक पाई है, तो एक सिग्मा और एक पाई, ये सिग्मा और ये सिग्मा, तो सिग्मा बंधों की संख्या एक, दो और ये तीन, तीन सिग्मा sp2 संकरण। इधर ऑक्सीजन का हाइब्रिडाइजेशन, लोन पेयर और सिग्मा बॉन्ड, एक लोन पेयर दूसरा लोन पेयर एक सिग्मा, दो और एक तीन, lone pair plus sigma bond, तो भी यदि संख्या तीन हो तो sp2 संकरण। इसका मतलब इस ऑक्सीजन का संकरण भी कौन सा है, sp2। अब sp2 का मतलब है, इसमें देखो एक S और दो P कक्षक मिलकर के एक S और दो P मिलकर के तीन sp2 संकरित कक्षक बनाते हैं। तीनों मिक्स होकर के नाम बदल जाएगा sp2। संख्या में कितने बनेंगे, तीन। इसका मतलब इस कार्बन के पास तीन sp2 संकरित कक्षक हैं इस प्रकार के। तो देखो इस कार्बन के पास ये sp2 एक, ये sp2 दो और ये sp2 तीन, sp2 हो गए तीन कार्बन के पास। इधर ऑक्सीजन का संकरण भी sp2, तो इसके पास भी एक S और दो P मिलकर के तीन sp2 संकरित कक्षक बनाएंगे। तो ये ऑक्सीजन, इसके पास ये एक sp2, ये दूसरा sp2 और ये तीसरा sp2। इसके दो sp2 संकरित कक्षकों में दो लोन पेयर मौजूद हैं, एक और ये दो।
इस sp2 संकरित कक्षक ने, यानी ऑक्सीजन के एक sp2 संकरित कक्षक और कार्बन के एक sp2 संकरित कक्षक ने, यानी कार्बन यहाँ बीच में है, अक्षीय अतिव्यापन किया है। अक्षीय का मतलब आमने सामने इस प्रकार का, ये sp2 oxygen का, ये कार्बन का, इस प्रकार का अतिव्यापन, अक्षीय अतिव्यापन आमने सामने। तो ये कार्बन का sp2 संकरित कक्षक है और ये ऑक्सीजन का sp2 संकरित कक्षक है, मिलकर के sp2 sp2 अक्षीय अतिव्यापन कर लेते हैं और कौन सा बंध बना लेते हैं, सिग्मा। ये तो बन गया sp2 sp2 अक्षीय अतिव्यापन से ये सिग्मा। अब ये पाई कैसे बना है, तो sp2 की स्ट्रक्चर देखो ऐसी होती है, त्रिकोणीय समतली, जैसे प्लेन एयरपोर्ट पे खड़ा है इस तरीके से, हर एक बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का, ये वाली पोजीशन यूं खड़ा रहता है प्लेन, तो ये वाली पोजीशन होती है इस तरीके से, 120 डिग्री का बॉन्ड एंगल है। अब ये sp2 संकरित कक्षक के लंबवत, जो sp2 संकरित कक्षक त्रिकोणीय समतलीय आकृति बनाते हैं, उसके लंबवत एक P कक्षक है, क्योंकि P दो दो काम में आए, एक एक P और बच रहा है अभी, P X, P Y और पी जेड तीन होते हैं। तो एक P कक्षक कार्बन के पास असंकरित बचा हुआ है, संकरण में तो दोनों ही भाग लिया है, एक एक बचा हुआ है, एक कार्बन के पास बचा हुआ है, एक ऑक्सीजन के पास बचा हुआ है, पी जेड पी जेड मान सकते हो। और वो कहाँ स्थित होते हैं, वो इन संकरित कक्षकों के लंबवत स्थित होते हैं। ये संकरित कक्षक है, लंबवत ऊपर नीचे, आदि लोब ऊपर आदि लोब नीचे, ऐसा ही ऑक्सीजन में होता है। तो ये आदि लोब ऊपर आदि लोब नीचे, ऐसा ही ऑक्सीजन में आदि लोब ऊपर और आदि लोब नीचे। ये थोड़ा बड़ा बन गया, छोटा कर देता हूं इस तरीके से। और ये एक दूसरे के बगल में इस तरीके से पार्श्व में स्थित होते हैं। कैसे? ये आदि लोब ऊपर आदि लोब नीचे ऑक्सीजन में, ये आदि लोब कार्बन में ऊपर और नीचे, ये दोनों एक दूसरे के यूं स्थित होते हैं। तो ये एक दूसरे के पार्श्वीय अतिव्यापन यूं साइड से टच होते हैं, इसको कहते हैं पार्श्वीय अतिव्यापन, और इससे पाई बंध बनते हैं। तो ये पार्श्वीय अतिव्यापन है। अतिव्यापन का मतलब है कक्षकों का एक दूसरे के अंदर मिलना, पार्श्वीय अतिव्यापन है। और कौन से बंध बनते हैं? पाई बंध बनते हैं। और ये कक्षक जो आप देख रहे हो, ये और ये क्या है?
असंकरित, जो संकरण में भाग नहीं ले रहे, असंकरित पीजेड कक्षक हैं और वो पार्श्वीय अतिव्यापन करके पाई बंध का निर्माण कर लेते हैं। तो ये तो बात हुई सिग्मा और पाई बंध, ये सिग्मा कैसे बना और ये पाई बंध कैसे बना। बॉन्ड एंगल आपको पता ही है, ये बॉन्ड एंगल 120 डिग्री का है, क्योंकि sp2 संकरण में कक्षकों के बीच में बॉन्ड एंगल होता है 120 डिग्री का, जिसको अपन डिटेल से आगे देखेंगे। फिर इधर ये sp2, इस कार्बन का एक sp2 ये रहा और एक sp2 ये रहा, तो ये sp2 sp2 दो बच गए, वो या तो हाइड्रोजन के साथ, हाइड्रोजन के वन एस कक्षक हो सकते हैं, उसके साथ अतिव्यापन कर सकता है। यदि कोई कार्बन है तो कार्बन के कक्षकों के साथ अतिव्यापन करके ये सिग्मा और बन जाएंगे। यदि हाइड्रोजन लगा हुआ या H और H लगा हुआ होता तो हाइड्रोजन का वन एस कक्षक और ये वन एस कक्षक किसका, हाइड्रोजन का, ये अतिव्यापन कर लेते और ये सिग्मा, ये भी सिग्मा और ये सिग्मा और बन जाते। लेकिन फिलहाल अपन ने ये नहीं बताया कि ये कार्बन है या हाइड्रोजन है, जो भी होगा वो यहाँ अतिव्यापन कर लेगा और अतिव्यापन करके सिग्मा बंधु का निर्माण कर लेगा। ये भी सिग्मा, ये भी सिग्मा। तो इस तरीके से अपने कार्बोनिल समूह की स्ट्रक्चर को अपन बता सकते हैं कि सिग्मा बंध बनता है sp2 sp2 अक्षीय अतिव्यापन से, पाई बंध बनता है PZ PZ असंकरित P कक्षकों के पार्श्वीय अतिव्यापन से, और कार्बन और ऑक्सीजन कार्बोनिल समूह में sp2 संकरित होती है और उसकी प्लेनर यानी समतलीय संरचना होती है। कार्बोनिल समूह की संरचना कैसी होती है? समतलीय, क्योंकि sp2 संकरण है और sp2 संकरण में स्ट्रक्चर जो है वो समतलीय होती है। अब आगे बढ़ते हैं अपन, कार्बोनिल समूह जो है ये है, स्ट्रक्चर की बात अपन कर चुके, लेकिन कार्बोनिल समूह में ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता ज्यादा है कार्बन की तुलना में, तो इस बंध के इलेक्ट्रॉन आंशिक रूप से ऑक्सीजन की तरफ आकर्षित रहेंगे, तो ऑक्सीजन पर आंशिक ऋणावेश, इसको डेल्टा माइनस से दर्शाते हैं, कार्बन पर आंशिक धनावेश, इसको डेल्टा प्लस से दर्शाते हैं, ये दर्शा दिए। तो जिस पर माइनस है उसको कहेंगे अपन नाभिक स्नेही केंद्र, नाभिक स्नेही केंद्र, और जिस पर पॉजिटिव है उसको कहेंगे इलेक्ट्रॉन स्नेही केंद्र। तो इलेक्ट्रॉन स्नेही, जिसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, इलेक्ट्रॉनों से स्नेह है, वो लुईस एसिड भी कहलाते हैं। तो ये हो जाएगा लुईस अम्ल, और ये हो जाएगा नाभिक से स्नेह करने वाला इलेक्ट्रॉन, इसके पास फालतू है, नेगेटिव चार्ज है, वो हो जाएंगे लुईस क्षारक। तो ये कार्बोनिल समूह की स्ट्रक्चर तो होती है समतलीय, कार्बन और ऑक्सीजन sp2 संकरित होते हैं, सिग्मा बंध sp2 sp2 अक्षीय अतिव्यापन से बनता है, पाई बंध जो है कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का वो PZ PZ पार्श्वीय अतिव्यापन से बनता है, और कार्बन इलेक्ट्रॉन स्नेही केंद्र है लुईस एसिड, वो नाभिक स्नेही ऑक्सीजन नाभिक स्नेही केंद्र है लुईस क्षारक। यहाँ तक की बात अपन कर चुके हैं, स्ट्रक्चर समतलीय होती है। अब जब ऑक्सीजन पर आंशिक ऋणावेश है, कार्बन पर आंशिक धनावेश है, तो मैं इस बंध को यूं लिख सकता हूं, कैसे, सी ओ पे ट्रांसफर कर दो इस बंध के इलेक्ट्रॉनों को इधर यूं, ओ माइनस सी प्लस, ये बन जाएगा। इस बंध को क्या कहेंगे अपन, ध्रुवीय बंध कहेंगे, यानी ध्रुवता उत्पन्न हो गई है। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणता ज़्यादा है, कार्बन की विद्युत ऋणता कम है, और कार्बोनिल समूह की स्ट्रक्चर को अपन यूं दर्शा सकते हैं। फिर ये पार्श्वीय अतिव्यापन से जो पाई बंध बने उनको अपन यूं दर्शाते हैं, जहां कहीं भी दर्शाना पड़ेगा। ये लोन पेयर तो यूं दर्शा दिए, ये दो सिग्मा बॉन्ड दर्शा दिए, एक सिग्मा ये दर्शा दिया, पाई बॉन्ड जो है वो तल के ऊपर और तल के नीचे यूं इलेक्ट्रॉन क्लाउड के रूप में, बादल के रूप में इस तरीके से दर्शाते हैं। यानी ये हो गया इस तरीके से, और इधर ये तो कार्बन और इधर ऑक्सीजन का भी होगा सामने की तरफ, तो इसके ऊपर यूं और इसके नीचे से यूं, यानी ये समतल है, इसके ऊपर से और इसके नीचे से ये पाई बंध को अपन इस तरीके से दर्शाते हैं। तो ये बात होगी सिग्मा बंध, पाई बंध, कार्बोनिल समूह की संरचना और कार्बोनिल समूह की प्रकृति कैसी होती है। ध्रुवीय प्रकृति होती है क्योंकि कार्बन और ऑक्सीजन की विद्युत ऋणताओं में अंतर होता है और अंतर के कारण इस बंध के इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन की तरफ ट्रांसफर हो जाते हैं। ट्रांसफर होने से कार्बन पर पॉजिटिव, ऑक्सीजन पर नेगेटिव आ जाता है और इसको अपन ध्रुवीय बंध के नाम से जानते हैं।